हेलो सुट्रेंट्स वेल्कम बैक टि माई यूट्यूब चैनल आज हम एक्सरसाइज 9.4 में जो हमारा कोश्चन रहता था कोश्चन नंबर 4 उसको देखेंगे बिकॉज इसका जो करने का प्रोसेस था वो थोड़ा डिफरेंट है राइट सो कोश्चन 4 की तरह अगर आपको को कोश्चन मिलता है तो आप इस प्रोसेस से ही करेंगे जो मैं भी आपको बताने वाली हूँ राइट सो इसमें पहला स्टेप सेम है जैसे कि हमें एनथ टर्म फाइंड आउट करनी होती है सो हमें वही फाइंड आउट करनी है इसमें भी पहले सो पैटन को देखके हम एनथ अपनी निकाल लेंगे तो यू नो दाट वण टू थी की जगह अफकोर्स यहां पर वन अपन करके ही लिखेंगे वन टू थी नेक्स तर्म होगी फोर फाइफ सेक्स एंड अप टू एंड बिकॉस आपको इसमें स्पेशल सीरीज में सम फाइंड करना है अप टू एंड टर एक एकर मैं एंड में वन डालू तो मुझे वन आउट पूट मिलेगा एंड अफर्स टर्म डालूझे वह सिक्टी एंड अफर्स तर्म में ही मुझे वह टू थी यह तो अभी तक वन था था तो बस एन में एक और एड कर दूँंगी राइट so बाकी तो rest वैसे ही है so n plus 1 सही रहेगी nth term because अगर मैं 1 डालती हूँ तो मुझे 2 मिलता है second term डालने पर मुझे 3 मिलता है जो की second term ही है same way third term डालने पर मुझे मिलेगा 4 so इसके लिए आएगा आपका n plus 1 बिल्कुल इसी symmetry में जैसे 1, 2, 3 पहले है तो उसके लिए n है 2, 3, 4 के लिए nth term है उसके next में लिखा है n plus 1 ये आपकी nth term हो गई है 1 upon n into n plus 1 right अब next step बहुत important है कि हम nth term को same इसी nth term को किसी और form में लिखे right और वो है 1 upon n minus 1 upon n plus 1 you can clearly see मैंने यहां पे बीच में क्या डाल दिया है minus का sign इसको 1 upon n को इस तरफ लिख लिए है 1 upon n plus 1 को एक तरफ लिख लिए है close the bracket और यहां पे आपका क्या हैगा हमेशा difference और difference कौन सा जो इस message जो हम minus करेंगे इसको that means आपको हमेशा इस वाली side से इसको minus करना है n plus 1 आप rough में कर सकते हैं n plus 1 minus n तो यह आपको देगा difference that is n से n cancel तो इनका difference क्या आया है 1 तो मैं क्या लिखूंगी 1 upon 1 और यह as it is So आप सोच रहे होंगे कि हमने इस nth term को इस तरह क्यों लिखा है अगर आपके पास इस तरह की special series आएगी उसकी nth term find out करेंगे और वो कुछ इस तरह से होगी एक nth term इस side होगी और multiply में दूसरी nth term इस side होगी हमेशा आपको क्या करना है उनको अलग लग करके लिखेंगे और बीच में क्या sign आएगा minus का always और यहाँ पर उनका difference आएगा और यहाँ पर जो term होगी उसी में से आप इसको minus करेंगे और हमने इस term को इस तरह से क्यों लिखा है because अगर आप इस term को simplify करोगे तो वो आपको same answer देगी as this so we can say that हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं और इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं रफ में देख लीजिए कि हम अगर इसे solve करेंगे तो हमारे पास बिलकुल same as it is आएगा LCM लीजिए n प्लस 1 minus n हो जाएगा उपर और डिनॉमिनेटर में बेस में n इंटो n प्लस 1 जैसे LCM लेते हमने term ले लिया है वैसे ही n से n cancel और उपर क्या बचा है 1 upon n इंटो n प्लस 1 so you can clearly see that ये दोनों बिलकुल same है बस लिखने का तरीका एकदम different है right so हमारा next step यही होगा nth term find out करने के बाद हम इनको इस तरह से लिख ले right अब इसके बाद next step देखो क्या है ये हो चुकी आपकी nth term और इसको आप इस तरह से भी लिख सकते है because 1 है तो इस तरह से भी लिख सकते है so अब आपको क्या निकालनी होती है terms निकालेंगे आप इसके बाद 1, 2, 3 up to n terms जो भी आपको starting से terms निकालते हैं जैसे हम a1, a2, a3 वो निकालेंगे इस nth term की help से जो हमने new phase दिया है अपनी nth term को, right so a1, इसमें डालूंगी तो मेरे पास क्या value आएगी 1 upon 1, minus 1 plus 1, that is 1 upon 1, minus 1 upon 2, right ऐसे ही a2 2 इधर आएगा, अब 2 इधर आएगा 1 upon 2, minus 2 plus 1, that is 3 a3 होगा 1 upon 3, minus 1 upon 3 plus 1, that is 1 upon 4, up to एक आप n से पहले previous term भी लिखेंगे, that is a n minus 1, because अगर last term a n है, तो उससे previous step होगी, उससे previous term होगी, n minus 1 so, n के अंदर हम मेरे को n minus 1 डालना है, n minus 1 minus, इसमें भी n minus 1 plus 1 और minus 1, 1 cancel होजएगा, तो यहां से आएगा n minus 1, minus 1 upon n और nth term last term, n जब n में ही डालोगे so, यही output मिलेगा, 1 upon n upon, 1 upon n minus n plus 1 right, so, हम क्या find out करने हैं अपने question में, sn that is sum of all the terms up to n terms, right so, मैंने अपने new nth phase के साथ, जो मैंने new create किया है, उसकी मैंने terms निकाली हैं, तो मुझे अब इनका sum करना है तो मुझे यह करना होगा, इन सारी terms को plus में लिखना है, लेकिन इसी format में लिखेंगे, a1 की जगा ये, a2 की जगा ये, a3 की जगा ये and so on, so, जब इनको sum up करके, combine करके लिखेंगे अपने terms को, तो इस तरह से आपके पास कोई value आएगी, right so, यहां पे देखो, अगर मैं इन brackets को remove कर दूं, सिरफ outer bracket रखों, तो में को कुछ इस तरह से value दिखेंगे अपनी, so, you can see that, यह जो यहां से लेकर, यहां तक ही, सारी terms, minus plus, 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 ऐसे करके, सारी आपस में जो है, वो cancel out हो जाएगी, और सिरफ only term आपकी कौन सी बचेंगी, first and this one, one minus one upon, and plus one, so, इसलिए हमने अपने जो एनेच टर्म को new face, इसलिए दिया था, ताकि हम अपना जो कोशन है, इतनी असानी से अपना answer, निकाल पाएगे, यहां पर बस मैंने LCM किया है, और आपका sum निकालना कितना ही easy हो गया, because ऐसे कोशन में आपकी inner term सारी cancel out हो जाएंगी, और आपको बस basic LCM लेना है, जब आपकी पास first और यह वली last term बचेगी, so, n upon n plus one is your final answer for this sum up to n terms, for question number four, so, इस थरह से question बिलकुल इसी तरह से होंगे, इसी format में होंगे, I hope आपको concept clear हो गया होगा, next example देखते हैं, extra question, so that आपका concept है, वो दुबारा से revise हो जाएं, और एकदम clear हो जाएं, but if you still have a doubt, you can ask in a comment section, okay, I will reply you as soon as possible, so, इसमें भी आपको क्या है, find करना, पहला step, nth term find out करेंगे, right, so, इसकी जो nth term होगी, one three five, this is odd series, one three five, next seven, then nine, so, odd series का formula होता है, nth term के लिए, two n minus one, मैंने previous video में आपको detail में बताया है कि हम nth term कैसे generate करते हैं, so, you can watch that video, so, three five seven के लिए मैं क्या लिखूंगी, two n plus one, right, because अगर आप इसमें, one डालेंगे तो आपको मिलेगा three, two डालेंगे तो five मिलेगा, और अगर आप इसमें three डालेंगे तो आपको वो seven देगा, so, हम इसको new face देंगे, बिल्कुल जैसे मैंने आपको बताया है कैसे देंगे, ये वली term, बाहर आता है आपका d, इसमें से इसको minus करेंगे, rough में कर लीजे, two n plus one minus, two n minus one, so, one plus one, two, difference आया है आपका, two, d की जगाँ आप क्या रखेंगे अब two, और इनको simply आप minus का sign बीच में रखके, बिल्कुल अलग करके लिख लेंगे, so, अब आपको क्या करना है, nth term आपकी निकल के आचुकी है, अब आपको इस new nth term जो आपने face, जो आपने generate किया है, इसमें से आपको terms लेनी है, up to value डालके, n की one, two, three, n terms की value डालके, आपको terms लिखनी है, next step, यह जो terms की आपकी value है, इन सब को add करेंगे, because हमें some find करना है, इन terms का, right, and यहाँ पर important step है, previous वाले question number four में, आपका जो difference आया था, one आया था, तो यहाँ पर आपने one के साथ सारी terms थी, तो आपको one था, one के साथ multiply करोगे, तो वो ही value मिलती है, लेकिन अब यहाँ पर one by two, one by two, one by two, हर एक term के साथ है, तो sum करने पर, अगर मैं इन सब को add करूंगी, तो one by two की terms अब के साथ तो आएगी, तो मैं one by two को common लिख लूँगी, right, तो इन सारी terms के साथ one by two, one by two, one by two, one by two था, मैंने common लिख लिख लिया है, one by two, एक साथ बाहर, तो one by two आपका बाहर चल रहा है, यह terms आपस में क्या हो जाएंगी, तो अगर आप bracket रिमूव करके लिखेंगे, सिरफ यहां तक, सो बचेगी always आपकी यह और यह, that is one minus one upon two n plus one का आपको LCM लेना है, two n plus one minus one, base में two n plus one, one से one cancel, उपर है two n, डिवाइड में है two into two n plus one, two से two cancel, n डिवाइड by two n plus one is your answer for this question, I hope आपका concept clear हो गया होगा, thank you student for watching this video, और नेक्स्ट वीडियो में solve examples देखेंगे for miscellaneous exercise on chapter 9,